11 अगस्त को Rajya Sabha में बहुत बड़ा तूफान उठा। ऑपोजिशन के एमपीज ने पेपर फाड़े, वेल ऑफ द हाउस में जाकर एंटी गवर्नमेंट स्लोगन्स दिए और यहाँ तक कि उन्हें टेबल ऑफ द हाउस और चेयर तक जाने के रोकने के लिए 50 सिक्योरिटी स्टाफ की एक चेन बनानी पड़ी। ये हमारा विपक्ष है, ऐसा। ऑपोजिशन के एमपीज तब भी नहीं रुके, उन्होंने मार्शल्स के साथ धक्का मुक्की की, बदसलूकी की। इसके बाद पार्लियामेंट से बाहर आकर राहुल गांधी और ऑपोजिशन के नेता उल्टा सरकार पर ब्लेम डालने लगे। कुछ वीडियोस आज बाहर आए हैं जिनमें साफ दृश्य दिख रहे हैं कि ऑपोजिशन के झूठों का पर्दाफाश हो रहा है। उनमें पहले दिखता है कि कैसे टीएमसी के दो MPs well of the house के पास जाती हैं। एक एमपी डोला सेन ने दूसरे के गले में एक नूज यानी कपड़ा सा बांध रखा है। वो लगातार चिल्लाती रहती हैं कि डेमोक्रेसी किल्ड। फिर उन्होंने पार्लियामेंट्री अफेयर्स मिनिस्टर और leader of the house Shri Pralhad Joshi का रास्ता रोका और वहीं खड़ी रही। इसके बाद वीडियोस में साफ दिखता है कि कैसे कांग्रेस नेता नासिर हुसैन, शिवसेना नेता प्रियंका चतुर्वेदी और टीएमसी नेता Arpita Ghosh well of the house में पन्ने फाड़कर उछालते हैं। ये कैसा विरोध है? संसद के अंदर ऐसा सलूक। उसके बाद शुरू होती है फीमेल्स मार्शल के साथ बदसलूकी। जी हाँ, छत्तीसगढ़ कांग्रेस की एमपीज फूलो देवी और छाया वर्मा एक लेडी मार्शल को धक्का देते हुए नजर आती हैं। साथ ही बस थोड़े ही देर में कांग्रेस नेता रिपुन बोरा मार्शल्स पर चढ़कर चेयर की ओर जाने की कोशिश करते हुए भी नजर आते हैं। फिर दिखता है कि कैसे मार्शल्स ने एक वॉल बना रखी है और इन अपोजिशन के नेताओं को टेम्पल ऑफ डेमोक्रेसी का अपमान करने से रोक रहे हैं। वहीं टीएमसी नेता डेरेक ओब्रेन अब मार्शल्स की और पूरे हाउस की वीडियो रिकॉर्डिंग करते हुए नजर आते हैं। इसके बाद ऑपोजिशन ने Rajya Sabha से वॉकआउट कर दिया। अब इतना कुछ अंदर हो गया और ये बाहर आकर इसे ट्विस्ट करके बताने लगे। कहते हैं इस घटना में एक लेडी मार्शल को चोट भी आई है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने तो गंभीर आरोप लगाया था कि विपक्षी सांसदों पर मार्शलों ने हमला किया है, लेकिन हमला तो हुआ है, पर किस पे? सदन की सीसीटीवी फुटेज में सब साफ-साफ नजर आ रहा है। इन सभी ऑपोजिशन पार्टीज ने आरोप लगाया था कि डेमोक्रेसी का गला घोट दिया गया है, आज तक 55 साल के करियर में ऐसे मार्शल्स नहीं लगाए, विपक्ष पर मार्शलों द्वारा हमला करवाया गया है। भाई साहब, राहुल बाबा किससे मामू बना रहे हो? सीसीटीवी फुटेज में साफ-साफ नजर आ रहा है कि कौन हंगामा कर रहा है और मैन हैंडलिंग किसकी हो रही है। कोई भी ओपिनियन फॉर्म करने से पहले आप खुद ये वीडियोस देखिए और सोचिए कि अगर मार्शल्स वहां नहीं होते तो क्या होता।